नमस्कार दोस्तों, jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करता हूं 11 मार्च 2024 यानी कि सोमवार वाले दिन आप लोग फंसे नहीं होंगे। आज क्लियर सुबह सुबह बात हुई थी प्री मार्केट अपडेट में कि एक फ्लैटिश ओपनिंग हो सकती है और वैसी ही फ्लैटिश ओपनिंग हुई। क्लियर ये बात हुई थी कि भाई जो होल्ड करके गए हैं उनको कुछ लाभ शायद ही प्राप्त होगा ऑन ओपनिंग। ओपनिंग में तो उनको कोई ऐसा लाभ प्राप्त नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ना ही कोई बहुत बड़ा गैप अप हो रहा था, ना ही कोई बहुत बड़ा गैप डाउन हो रहा था। उसके बाद कुछ देर आपको पता है कि कुछ टिकने की कोशिश की सुबह सुबह, लेकिन उसके बाद एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आया? सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर कर रखी थी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कहा गया था, डायरेक्ट किया गया था कुछ समय पहले कि उसको जो भी, जिसको कहते हैं हम चुनावी चंदा या ये कहिए इलेक्ट्रल बॉन्ड्स, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स की जो पूरी की पूरी जानकारी है वो सार्वजनिक करने के लिए कहा गया था, सार्वजनिक थ्रू इलेक्शन कमीशन। तो अब एक एप्लीकेशन लेके दो दिन पहले, दो दिन का समय और था अभी उनके पास, यानी कल शाम तक का समय था, लेकिन दो दिन पहले State Bank of India Supreme Court पहुंच जाता है। वो कहता है कि साहब हमको इसकी एक्सटेंशन दी जाए और ये एक्सटेंड करके आप हमको तीस, आई थिंक जून तक का टाइम मांगा कि जून के बाद हम इसको दे देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इस पे आज बहुत सख्त रुख अपनाया। उसने बोला कि भाई अगर ऐसी बात थी तो आज तुम दो दिन पहले हमारे पास आ रहे हो, पॉइंट नंबर वन। दूसरी चीज उन्होंने बोला कि जो टाइम हमने दिया था, जो टाइम फ्रेम कल तक का है, वो वहीं का वहीं होगा, उससे कोई चेंज नहीं होगा। कल शाम तक आपको ये जानकारी इलेक्शन कमीशन पहुंचानी पड़ेगी और इलेक्शन कमीशन को भी एक समय सीमा बांध दी गई है, उनको भी वो सारी की सारी डिटेल्स पब्लिक फोरम में, पब्लिक अपनी वेबसाइट पर डालनी होगी ताकि पब्लिक उसको देख सके कि कब क्या हो रहा है। उसका सीधा सीधा असर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर पड़ गया और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर पड़ा ही है, उसके साथ साथ आपको पता है कि क्या क्या हुआ। खैर, सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि हम लोगों ने क्या बातचीत की थी। चलिए सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप पे चलते हैं। व्हाट्सएप पे हमारा एक फ्रेंड्स ग्रुप है, तो फ्रेंड्स ग्रुप में क्या बात हुई थी कि कि 47,870 के ऊपर जब तक नहीं जाएगा हम बाय की साइड पे नहीं जाएंगे। 47,746 के नीचे सेल था। आइए जरा देखते हैं। 870 गया ही नहीं। ये डेली टाइम फ्रेम है, डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है और 47,853 का हाई लगा है, 47,853 का हाई लगा है। और चलिए अब हम इसको चलते हैं, पांच मिनट के चार्ट पे चलते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। 47,853 के ऊपर गया ही नहीं। यहां से आज शुरू हुए हम, माफ कीजिएगा, ठीक है जी, तो आपने देखा कि हम लोग 11 मार्च यहाँ से शुरू हुए हैं, पहली ही कैंडल ने हमारा 47,746 काट दिया और बिल्कुल क्लियर था, ये थर्सडे का लो था कि अगर ये कटता है तो उसके नीचे हम 47,597 तक जाएँगे। आप देख सकते हैं 47,597 पे काफी देर इसने टिकने की कोशिश की और इसके बाद लगभग लगभग ये ऐसा समय था जब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खिलाफ ऐसी जो हेयरिंग हो रही थी, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खिलाफ जो बातें की गई, सुप्रीम कोर्ट ने जो उसके खिलाफ फैसला दिया, उसके बाद आपने देखा कि 47,480, 482 वाला भी लेवल टूट गया और 47,230 तक, 30 तक का एक लो लगा है। अच्छी खासी मार पड़ती हुई आपको दिखाई दी है निफ्टी बैंक में। तो निफ्टी बैंक की मार आप समझ गए हैं क्यों पड़ी है, इसका कारण भी आप समझ ही गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि निफ्टी में क्या बातचीत हुई थी। देखिए निफ्टी की जब हम बात करते हैं, निफ्टी पे बाईस पांच सौ पच्चीस ऑल टाइम हाई था, आज एक और ऑल टाइम हाई लग गया बाईस पांच सौ छब्बीस का। बाईस पांच सौ छब्बीस के नीचे, बाईस चार सौ सत्तर के नीचे अगर जाता, माफ कीजिएगा, तो हम सेल साइड में थे। लेकिन सबसे पहले हमको डेली टाइम फ्रेम पे देखना है कि भाई हुआ क्या। आज बाईस पांच सौ छब्बीस का हाई लगा, ऑल टाइम हाई है, बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको। <laughs> खैर बाईस पांच सौ छब्बीस का एक बार हाई लगने के बाद हुआ क्या है, लगभग लगभग मुझे लगता है जो आज कैंडल बनी है डेली टाइम फ्रेम पे वो बनी है बेरिश एनगल्फ, यानी कि पिछली कैंडल जो छोटी कैंडल थी उसके नीचे जैसे ही उसने काटा, यहाँ से एक बार को डाउन साइड को जाने का क्लियर रुख हो गया, यानी बाईस चार सौ तीस के नीचे जाने का सीधा सीधा रुख मिल गया था। और हमने क्या बात की थी, बाईस चार सौ सत्तर के नीचे। आइए जरा देखते हैं कि क्या हुआ होगा। क्लियर बातचीत जो हमारी हुई थी, लेवल्स पर आते हैं, माफ कीजिएगा, जब हम लेवल्स पर आते हैं, ये आप मिनट के चार्ट पे सामने मैं एक बार चार्ट दोबारा से लगाता हूं दोस्तों। अगर हम 15 मिनट्स के चार्ट पे जाते हैं तो 15 मिनट्स के चार्ट पे क्लियर था बाईस चार सौ सत्तर के नीचे अगर जाता है तो हम लोग वहाँ से सेल में आते हैं, और पहले ही 15 मिनट में ही बाईस चार सौ सत्तर के नीचे चला गया था। उसके बाद बाय का तो कोई पर्पस था ही नहीं, क्योंकि बाईस पांच सौ पच्चीस छब्बीस के ऊपर टिका नहीं, ना ही ऊपर गया। और उसके बाद आपको मिलना था बाईस चार सौ तीस, वो भी आपको भली भांति प्राप्त हुआ। बाईस चार सौ चार सौ तीन मिलना था, वो भी प्राप्त हुआ। बाईस तीन सौ चौहत्तर, बाईस तीन सौ चौहत्तर से एक बार वापस इसने बाईस चार सौ तीस तक का ऊपर के लिए रफ्तार पकड़ी, लेकिन लास्ट में जाके इसमें भी मार ही पड़ी है। बाईस तीन सौ सात, twenty two three hundred seven का इसमें हमारा लगा है लो। अब दोस्तों एक बार को हम लोग ये देख लेते हैं कि कहां कहां पर आज कौन कौन से स्टॉक्स में दिक्कत थी।
मैं सीधा सीधा निफ्टी बैंक nifty 50 पर ही जा रहा हूं, जहां पर 17 स्टॉक्स एडवांसेस में थे, जिसमें कि अपोलो हॉस्पिटल्स आपको सबसे तेज चलता हुआ दिखाई दिया है, नेस्ले, एसबीआई लाइफ, सिप्ला और डॉक्टर रेड्डी। और वहीं पिट कौन से रहे थे? पिट रहे थे Tata consumers, power grid, Bajaj auto, Tata steel और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। लगभग लगभग दो दो परसेंट के करीब, दो से तीन परसेंट, सवा तीन परसेंट के करीब ये सब पिटते हुए आज आपको दिखाई दिए हैं। निफ्टी बैंक में मुझे लगता है कि एक ही स्टॉक ऐसा था जो ग्रीन में था, वो था एयू, एयू बैंक जी। बाकी सबके सब पिटाई खा रहे थे, अच्छी खासी मार पड़ी है बैंक निफ्टी में। अब हमको बात कर लेते हैं, पहले चलिए निफ्टी बैंक निफ्टी पर कर लेते हैं और कल को फिन निफ्टी की एक्सपायरी भी है, उस पर भी हम करेंगे चर्चा। सबसे पहले चलिए निफ्टी पर ही कर लेते हैं बात। निफ्टी पर फिर वही बात कहूंगा कि अब हमारे लिए लेवल्स क्या होंगे उस पर चर्चा करते हैं। पहले तो ये समझ लीजिएगा कि अब हमारे लिए डेली टाइम फ्रेम पर क्या सिचुएशन बनी हुई है। क्या हम नाइन डेमा के नीचे तो नहीं चले गए? कहीं हम नाइन डेमा के नीचे तो नहीं क्लोज हुए हैं? बिल्कुल हम लोग नाइन डेमा के आसपास बाईस तीन सौ तीस का नाइन डेमा है, हम बिल्कुल नाइन डेमा पर क्लोज हुए हैं। शॉर्ट करने का मेरा विचार बिल्कुल भी नहीं बन रहा है इस समय भी। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी काम कर रही थी, शायद आगे भी वही कर सकती है। आज एक वन ऑफ रिएक्शन हो सकता है एसबीआईएन के ऊपर, अदरवाइज कोई ऐसी दिक्कत मुझे नजर नहीं आती हुई दिख रही। चलिए 15 मिनट्स के चार्ट पे चलते हैं और लगाने की कोशिश करते हैं अपने लेवल्स। बाईस तीन सौ के नीचे अगर जाता है, बाईस तीन सौ सात का जो लो है, यही मेरे को लेवल लेना पड़ेगा क्योंकि टेक्निकली यही बनता है। बाईस तीन सौ सात के नीचे अगर जाना स्टार्ट करेगा तो हम लोग नीचे उसके बाद बाईस तीन सौ, बाईस दो सौ सतहत्तर, twenty two thousand two seventy seven तक के लेवल्स प्राप्त हो सकते हैं, हमें देखने को मिल सकते हैं। और अगर वो भी टूटा तो twenty two thousand two hundred thirty nine, two hundred forty तक के लेवल्स भी हमको देखने को मिल सकते हैं। और अगर बाईस दो सौ चालीस भी टूट गया, twenty two three forty, twenty two two forty टूटता है, then my dear friends we might be able to see somewhere around twenty two thousand two hundred one के लेवल्स। अब आज आपको पता है बेयरिश एनगल्फ कैंडल बनी है, लेकिन चलिए देखते हैं कि कहां से हमको बाइंग के बारे में सोचना चाहिए। बाईस चार सौ दस के ऊपर अगर चलना स्टार्ट करेगा तो मैं बाइंग के बारे में सोचना शुरू करूंगा। बाईस चार सौ दस के बाद जो हमारा लेवल आता है बाईस चार सौ सैंतालीस, twenty two four forty seven का एक लेवल आता है। फोर फोर्टी सेवन के बाद जो नेक्स्ट लेवल हमको मिल सकता है वो मिल सकता है twenty two thousand four hundred eighty eight, four eighty nine का। और अगर twenty two four eighty nine भी टूटेगा, अगर twenty two four eighty nine भी टूटा तो उसके बाद हमारे लेवल्स क्या आ सकते हैं, आइए वो भी क्लियर। उसके बाद मैं अगर twenty two four eighty nine टूटता है 489 टूटा तो उसके बाद समझ लीजिएगा कि हम लोग फिर से बाईस पाँच सौ छब्बीस की ओर जो ऑल टाइम हाई है उसकी तरफ फिर से बढ़ते हुए देख पाएंगे एक बार nifty50 को। बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की भी। बैंक निफ्टी पे सबसे पहले स्थितियां देखेंगे कि बैंक निफ्टी पर डेली टाइम फ्रेम पर कहीं नाइन डेमा ट्वेंटी डेमा की स्थितियां क्या बनी हुई हैं। क्या हम नाइन डेमा के नीचे क्लोज हुए हैं? बिल्कुल, हम एग्जैक्टली नाइन डेमा पर ही क्लोज होने में कामयाब हुए हैं। नाइन डेमा बैठता है लगभग लगभग forty seven three twenty two पे और हम forty seven three twenty seven पर क्लोज हुए हैं। <clears throat> बाय ऑन डिप्स की वाली कहानी शायद यहां पर भी अच्छी चल सकती है। आइए देखते हैं लेवल टू लेवल क्या कहते हैं। जब हम लेवल टू लेवल की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी पर दोस्तों मैं कब तक सेल के बारे में नहीं सोचूंगा, जब तक forty seven two twenty eight के नीचे, टू थर्टी के नीचे नहीं जाता। बेसिकली सैंतालीस दो सौ तीस जो आज का लो है उसके नीचे जब तक नहीं जाएगा हम शॉर्ट करने के बारे में नहीं सोचेंगे। फोर्टी सेवन टू थर्टी के नीचे जाता है तो हमारे को क्या लेवल मिलता है? हमको फोर्टी सेवन टू थर्टी के नीचे गया अगर तो हमको एक बार को ये लेवल प्राप्त हो सकता है विच इज forty seven thousand forty forty three के आसपास का। फोर्टी सेवन थाउजेंड फोर्टी थ्री भी अगर टूटेगा तो then the level that we can see, we might be able to see forty six thousand nine forty और फोर्टी सिक्स नाइन फोर्टी टूटेगा तो हमको फिर यहां तक के लेवल देखने को प्राप्त हो सकते हैं विच इज forty six seven six nine, forty six seven six nine तक के लेवल्स हमको देखने को बैंक निफ्टी में प्राप्त हो सकते हैं। बात कर लेते हैं अपसाइड के लेवल्स की भी। देखिए अपसाइड के लेवल्स मुझे लगता है कि जब तक हम सैंतालीस छह सौ के ऊपर नहीं जाएंगे, बेसिकली ये हमारा लेवल रहेगा which will come to forty seven six twenty one, forty seven six twenty, six twenty one के ऊपर जब तक हम नहीं जाएंगे तब तक हम बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। फोर्टी सेवन सिक्स ट्वेंटी वन के बाद जो लेवल्स हमको सीधे सीधे प्राप्त हो सकते हैं वो हो सकते हैं फोर्टी सेवन एट फिफ्टी तक के। फोर्टी सेवन एट फिफ्टी अगर ब्रीच होता है वी माइट गेट फोर्टी सेवन नाइन फिफ्टी, नाइन फिफ्टी फोर, सैंतालीस नौ सौ चौवन और सैंतालीस नौ सौ चौवन अगर ब्रीच होता है तो उसके बाद फिर हम एक बार को अड़तालीस एक सौ सत्रह की ओर जा सकते हैं, फोर्टी एट वन हंड्रेड सेवनटीन तक के अपसाइड पे लेवल्स हमको देखने को प्राप्त जरूर जरूर हो सकते हैं अपसाइड पे। अब दोस्तों कल को आपको मालूम है एक्सपायरी है किसकी, सीएनएक्स फिन की। सीएनएक्स फिन का मतलब है फिन निफ्टी की एक्सपायरी। फिन निफ्टी की एक्सपायरी पर भी हमको अभी चर्चा कर लेते हैं। मुझे लगता है थोड़ा सा इंटरनेट का ट्रबल चल रहा है आज। चलिए एनीवेज फिन निफ्टी की मैं सीधा सीधा ऑप्शन चेन ही खोल लेते हैं। फिन निफ्टी की क्लोजिंग कहाँ हुई थी? फिन निफ्टी की क्लोजिंग आज हुई है ट्वेंटी थाउजेंड एट सिक्सटी टू पर, बीस हजार आठ सौ बासठ पर क्लोजिंग हुई है। अब हम एक चीज देखिए, बीस आठ सौ पचास पर दोनों तरफ ही अच्छा खासा ओआई है। बीस आठ सौ पचास पर कॉल राइटर्स का दबदबा जरूर ज्यादा बना हुआ है, लेकिन वॉल्यूम्स और अगर पुराना रिकॉर्ड देखें तो ट्वेंटी थाउजेंड एट फिफ्टी पर पुट राइटर्स भी अच्छे खासे बैठे हुए हैं।
दोस्तों ये याद रखिएगा कि अगर हम बीस आठ सौ पचास के नीचे चलना स्टार्ट करें तो बीस आठ सौ हमारे लिए कोई बहुत बड़ा सपोर्ट का काम नहीं करेगा। उस केस में हमारे लिए सीधा सीधा जो सपोर्ट आएगा वो बीस आठ सौ इतना बड़ा सपोर्ट नहीं है, फिर तो बीस छह सौ, छह सौ पचास तक के क्या सीधे सीधे बीस पांच सौ पचास, पांच सौ तक के भी लेवल्स खुल जाएंगे डाउन साइड पे और बहुत शार्प फॉल आ सकता है। यहां से एक बहुत शार्प फॉल आ सकता है। 20,800, 20,850, बस यही दो अब सपोर्ट्स हैं बड़े। अगर ये टूट गए तो अच्छा खासा शार्प फॉल आ सकता है। दूसरा सिनेरियो ये है कि बीस आठ सौ तक अगर गैप डाउन मिले तो हो सकता है कि 20,800 से ही सपोर्ट लेके अपसाइड की ओर फिर चले, और अगर उस केस में ऐसा चलते हैं तो बीस नौ सौ और बीस आठ सौ के बीच में बहुत टाइम हो सकता है कि फिन निफ्टी काटे। क्यों? क्योंकि कल एक्सपायरी है तो प्रीमियम मीटिंग करने के लिए 20,800 से लेकर 20,900 के बीच में बहुत समय रह सकता है, और 20,900 पे कॉल राइटिंग अभी ऑलरेडी स्ट्रांग है तो कल तो और भी ज्यादा स्ट्रांग हो सकती है। अब ये किस सिनेरियो में कह रहा हूं, फ्लैटिश ओपनिंग हो गई या गैप डाउन ओपनिंग हो गई। अब अगर हम बीस नौ सौ के ऊपर ही ओपन होते हैं तो ये समझ जाइएगा कि बीस नौ सौ का कॉल राइटर बैकफुट पे, बीस आठ सौ पचास का कॉल राइटर बैकफुट पे, 2800, 850 पे अच्छी खासी पुट राइटिंग स्टार्ट हो जाएगी। 900 पर भी दबदबा पुट राइटर्स बनाना शुरू कर लेंगे। उस केस में हम 21,000 को एक बार को टेस्ट करने के लिए जा सकते हैं। 21,000 पे सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है। 21,000 का अगर हम रेजिस्टेंस पार करने में कामयाब होते हैं तो क्यों ना हो 21,050 की तरफ भी हम कल को ही जाने में सक्षम है। 21,050 से 21,080 भी सक्षम दिखाई देती हैं। दोस्तों ये याद रखिएगा कि यहाँ पर जो भी बातचीत की गई सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक पर्पसेस से की गई, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने Financial advisor से बात कर सकते हैं। अगले बैच की अभी डेट्स फाइनल नहीं की गई हैं, लेकिन फिर भी डिटेल अगर कोई देखना चाहे तो डिस्क्रिप्शन में या पिन्ड मैसेज में देख सकता है। कल फिन निफ्टी की एक्सपायरी है तो zero hero ट्रेड कैसे लेते हैं, उसकी क्या स्ट्रेटजी होती है, उस पर हमने एक वीडियो अलग से दे रखा है जो कि एंड स्क्रीन में दिखाई आपको दे जाएगा। उम्मीद करता हूं ऑलरेडी आप लाइक कर चुके होंगे वीडियो को, नहीं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद and good luck for tomorrow's expiry. Bye bye.